Hello everyone, welcome to my YouTube channel Advisor Group India में आपका स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? जैसा आप सबको पता है कि Form AIS आ चुका है Income Tax पर। नहीं फ्रेंड्स, फॉर्म पहले से था लेकिन उसको एक्टिव कर दिया है। आखिर ये Form AIS है क्या और इसके आने के बाद से इतनी अफरा तफरी क्यों मच रही है? देखिए, Form AIS आपके पूरे फाइनेंशियल ईयर के ट्रांजैक्शंस को कवर करता है। अभी तक आप क्या करते थे कि जब भी आप अपनी Income Tax रिटर्न फाइल करते हैं तो आप अपने हिसाब से डेटा प्रोवाइड कराते थे अपने टैक्स कंसल्टेंट को और उसी के अकॉर्डिंग अपनी Income Tax रिटर्न फाइल कराते थे। अब ऐसा नहीं होने वाला है। Form AIS में आपके पूरे फाइनेंशियल ईयर में जितने भी ट्रांजैक्शंस हुए हैं, चाहे आपने इक्विटी शेयर्स में किया हो या म्यूचुअल फंड में कोई भी इन्वेस्टमेंट किया हो या आपने कोई भी ऐसा ट्रांजैक्शंस किया है जहां पर आपका पैन कार्ड या आधार कार्ड लगा है, तो भी आपके Form AIS में ये सारे ट्रांजैक्शंस रिफ्लेक्ट करने वाले हैं। अब आपको करना क्या है, जब भी आप अपनी Income Tax रिटर्न फाइल करें तो Form AIS को जरूर चेक करें। इसके साथ साथ ये फॉर्म इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि Income Tax की न्यू वेबसाइट पर एक एडवाइजरी जारी हुई है जिसमें कहा गया है कि अगर आपने Income Tax रिटर्न अपनी फाइल भी कर ली है फाइनेंशियल ईयर 2021 की, तो भी आपको इस फॉर्म को चेक करना है। अगर आपसे कोई ऐसा ट्रांजैक्शंस है जो Form AIS में आ रहा है लेकिन आपने अपनी Income Tax रिटर्न में फाइल नहीं किया था, उसको कवर नहीं किया था, तो भी आप अपनी Income Tax रिटर्न को रिवाइज कीजिए बिफोर द ड्यू डेट, जो कि आपको 31 दिसंबर 2021 कर दी गई थी। तो अब आपको करना क्या है कि अगर आपकी Income Tax रिटर्न फाइल हो चुकी है तो अपना Form AIS डाउनलोड करना है और सारे ट्रांजैक्शन चेक करने हैं कि क्या आपने अपनी income tax, income tax return में इनको कवर किया है या नहीं। और अगर आप Income Tax रिटर्न फाइल करने जा रहे हैं, अभी तक नहीं की है, तो बिना Form AIS के तो भैया आप Income Tax रिटर्न फाइल ही नहीं करना। और अगर आप Form AIS के बारे में डिटेल वीडियो चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। बहुत जल्दी हम अपने चैनल पर डिटेल वीडियो डालने वाले हैं जहां पर आप चेक कर पाएंगे कि भाई कैसे आपको अपनी Income Tax रिटर्न फाइल करते हुए Form AIS को डाउनलोड करना है, कैसे उसको चेक करना है, इसके ट्रांजैक्शंस को कैसे अपनी Income Tax रिटर्न में समराइज करके कवर करना है। तो इसके बारे में हम डिटेल वीडियो अपने चैनल पर डालने वाले हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और ऐसे ही वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें अपना प्यार देते रहिए। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक पर। तब तक के लिए आप अपना बहुत ख्याल रखिए और इसी तरीके से हमारे यूट्यूब चैनल को देखते रहिए। Thank you so much.